नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राइम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं मिस्दुरानी आज हम बनाना सीखेंगे कश्मीरी चाय कश्मीरी चाय को बनाने के लिए हमें जिन अजज़ा की जरूरत है उन में शामिल है आधा कप दूद, आधा कप पानी, एक टेबल स्पून चीनी, एक टी स्पून सब्स चाय की पती, एक कप यक ठंडा पानी, एक टी स्पून बारीक कटे हुए बदाम पिस्ते, एक चुटकी मीठा सोडा, एक सब्स लाइची, एक दार्चीनी का टुकड़ा और एक बादियान का टुकड़ा तर्कीब आदा कप पानी पतीली में डाल के गरम कर ले जब पानी गरम हो जाए तो फिर उसमें बादियान का टुकड़ा सबस इलाइची, दारचीनी और सबस पती डाल कर अच्छे से जोश आने दें फिर जैसे ही जोश आ जाए तो आच को हलका कर दें और फिर एक कप थंडा पानी और मीठा सोडा एट कर दें और फिर इसे चमच की मदद से उपर उठा कर धार की सूरत में पतीली में गिराएं इस तरह करने से चाय का रंग हलका गुलाबी हो जाएगा दो मिनट तक इस तरह करके फिर हस्बेदाए का चीनी और दूद इसमें शामिल कर दें फिर इसे एक जोश आने तक पकाएं फिर इसे एक कप में निकाल कर उपर से बदाम पिस्टा गारनिश करें और कश्मीरी चाय को इंजाए करें ये थी हमारी आज की रेसिपी अब आप से अगली रेसिपी में मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए